Hey friends, welcome to my channel DiShikha beauty hub. Friends, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। किसी व्यूअर ने मुझसे रिक्वेस्ट करी थी कि मैं आपको एक जेंट्स haircut करके दिखाऊं, तो मैं आज आपके सामने लेकर आई हूं जेंट्स haircut. आप इसको कैसे कर सकते हैं अपने स्टाइल में, और अगर आपके हस्बैंड के या भाई के बाल बड़े हों और इस लॉकडाउन में वो फंसे हुए हैं, कहीं पे बाल ना कटवा पाए हों, तो आप आसानी से सीख कर आप मेरे वीडियो को देख करके आप उनके बाल आसानी से घर में काट सकते हैं। अब देखिए, जेंट्स haircut जो होता है वो एकदम डिफरेंट होता है लेडीज़ से। तो उनके तो बाल बहुत छोटे-छोटे होते हैं जेंट्स लोगों के, और लेडीज़ के बड़े होते हैं तो हम लोग सेक्शन वाइज निकाल निकाल के काटते हैं। और जो बार्बर होता है वो कंघे से सेक्शन निकाल निकाल के काटता है, लेकिन मैंने कभी उसको काटते तो देखा नहीं। तो मैं अपने स्टाइल से आपको यहाँ पे दिखाऊंगी और मैं बताऊंगी कि मैंने इस कट को कैसे किया है। और आप अगर इसको सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आप काफ़ी कुछ मुझसे सीख पाएँ। तो फ्रेंड्स, मैंने सबसे पहले बालों को शावर से गीला करा। गीला करने के बाद मैंने कोम करके, जैसे मैं सेक्शन लेती हूँ अपने हाथों में बालों को उठा उठा के कैंची से काटा है। जितने मेरे वन फिंगर में आ रहे थे और जितने मेरे को एक्स्ट्रा लग रहे थे, बस मैं उतने ही काटते जा रही थी। देन मैंने बालों को पहले शेप देना सही समझा, तो मैंने पहले पूरी उनको जिस हिसाब से अकॉर्डिंग उनका डिज़ाइन था बालों का, मैंने सबसे पहले उसी डिज़ाइन से अपनी सीज़र को चलाती चली गई और एक अच्छा सा मैंने पहले शेप दे दिया। अब आप देखिए, मैं सारे बालों को ले रही हूँ और जितने बाल मेरे फिंगर के ऊपर आ रहे हैं उसको मैंने कट कर दिया। अब देखिए, गाइडलाइन बनी कि मुझे को इतने ही बाल काटने हैं। अब इसी से मैं उठा उठा के पहले वाले बालों की गाइडलाइन ले लेकर मैं जो एक्स्ट्रा हेयर हैं वो कट करते जाऊंगी। बहुत इजी, अगर आप करना चाहते हैं ना घर में तो आप आसानी से कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं आने वाली है। तो आपको करना क्या है, पहले आप एक गाइडलाइन बना लीजिए और उसी गाइडलाइन को लेते हुए चलिए। अब इनके बाल काफ़ी बड़े हैं और इनको शॉर्ट हेयर बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इनको अपने बालों में एक अच्छा सा शेप चाहिए। अब ये इनकी बीच की मांग थी, बीच की मांग के ही काटने हैं। अगर किसी की साइड मांग हो तो आप उसको साइड में भी करके यही आप तरीका अपना करके बालों को अच्छे से काट सकते हैं। तो अब मैंने आगे के बाल काट दिए और शेप दे दिया। फिर मैंने बालों को फिर से उसको सही कर दिया। अब आप देखिए, मैं पीछे के बाल उठा रही हूँ और जितने बाल एक्स्ट्रा होते जाएंगे, जो आपके उंगली के ऊपर वाले बाल होते हैं ना, वो एक्स्ट्रा होते हैं, और जो उंगली के अंदर साइड के बाल हैं वो आपको टच नहीं करने। अगर आपको लॉन्ग haircut करना है और ज़्यादा उसके बाल नहीं निकालने हैं किसी के, तो आप देख रहे हैं जितने भी उंगली के ऊपर के बाल हैं मैं सिर्फ उतने ही काटते चले जा रही हूँ। और ऐसे करते करते मैंने गर्दन के नीचे से शुरू करा था कट करना, और ये मैं उनके ऊपर हेड तक, क्राउन एरिया तक लेते चले जाऊँगी। और देखिए कितनी आसानी से, बस जब आप कटेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि मुझे कितने एक्स्ट्रा हेयर निकालने हैं। तो आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल एक्स्ट्रा हेयर निकालते चली जा रही हूँ।
और बालों को गीला करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बालों को गीला जितना अच्छा कर लेंगे आपकी ग्रिप उतनी अच्छी बनेगी और बालों का आइडिया उतना ही अच्छा आता चला जाएगा। तो धीरे धीरे करके आप जब काटेंगे तो आपको अच्छे तरह से काटना आ जाएगा। ये देखिए, अब इस तरह से आपको आगे बढ़ते जाना है। और मैंने टेलकॉम लिया है। नॉर्मल कोम से आप अपना बाल को अच्छे से उठा नहीं पाते हैं, लेकिन अगर आपके पास टेलकॉम होगा ना, आप किसी भी तरह का टेलकॉम लेकर के जिसकी पीछे से जो ग्रिप हो एकदम पतली हो, आप लेते जाइए। और देखिए मैं बार बार कोम कर करके बता रही हूँ कि ये इतने एक्स्ट्रा बाल हैं। अभी एक्स्ट्रा बाल हम काटते चले जा रहे हैं और कोम भी करते चले जा रहे हैं, ताकि लंबे बालों में तो हम लोग बार बार कोम करके नहीं सेट करते, लेकिन छोटे बालों में हम लोग सेट करके ही काटते हैं। अच्छा, अगर यही कट आपको किसी लड़की का करना है, क्योंकि बहुत से बच्चे होते हैं जो आपको देखेंगे इसी haircut में मिलते हैं या छोटी लड़कियाँ इसी तरह के बाल रखती हैं, तो आपको ये उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। तो आप इसको सही से सीखेंगे तो आप पूरा सीख पाएंगे। ट्यूटोरियल थोड़े से बोरिंग होते हैं क्योंकि थोड़े लंबे होते हैं, तो लोग इतना टाइम देना नहीं पसंद करते, लेकिन जो वाकई में सीखना चाहते हैं तो वो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे, मुझे पता है। और अगर पूरा देख लेंगे आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और भी मैंने बहुत से यूट्यूब पे खंगाले वीडियो जेंट्स हेयर कटिंग के, लेकिन वो ना कोई ना कोई टेक्निक बना बता कर बता रहे हैं, चोटी बता, बना के काट दे रहे हैं और टेक्निक से बता रहे हैं। मैं आपको ये पूरा का पूरा बता रही हूँ कि आप कैसे काट सकते हैं, क्योंकि कोई भी टेक्निक ना जेंट्स हेयर पर नहीं चलती। देखिए अगर लॉन्ग हेयर काटने तो भले ही थोड़ा सा चल जाए, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इनको लॉन्ग भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा शॉर्ट भी हेयर नहीं चाहिए। तो एक गाइडलाइन बना के अब मैंने जिस हिसाब से मैंने राइट में काटे थे बाल, उसी हिसाब से मैं इनके लेफ़्ट के भी सारे बाल काट दूँगी। और देखिए छोटे-छोटे सेक्शन ले करके जहाँ से छोड़ते हैं फिर वहीं से उठाते हैं बाल, कहीं इधर-उधर नहीं भागना है, एक गाइडलाइन करते हुए ही चलना है। और लास्ट में आप देखेंगे कि आपको काफ़ी अच्छा haircut देखने को मिलेगा। और आप देख रहे हैं कि मैं कितने बार कोम करते भी जा रही हूँ, ताकि जो भी बड़े बाल होंगे ना वो हमको दिख जाएंगे और हमको आसानी से कट कर देंगे। अब फ्रेंड्स देखिए सारे बाल काटने के बाद हमको एक बार फिर से आइडिया ले करके फिर से मैंने कटिंग करा है। हमेशा मैंने बताया है कि आपको एक बार में बहुत सारे बाल नहीं काटने, थोड़े-थोड़े बाल करके काटेंगे तो आपको अच्छा आइडिया लग जाएगा। क्योंकि अगर आपने एक साथ ज़्यादा बाल काट दिए ना तो आप दोबारा उस पर कोई अगर गड़बड़ हो गई तो दोबारा आप उस पर कैंची नहीं चला सकते, क्योंकि वो ऑलरेडी ही इतने छोटे आपने पहले ही कर दिए। तो आपको हमेशा पहले छोटे ही छोटे सेक्शन लेने हैं और कम कम बाल काटने हैं। जब आप कम कम बाल काटोगे ना तो आपको एक मोटा मोटा आइडिया होता रहेगा। देन क्योंकि लड़कों के बाल कान के ऊपर बिल्कुल भी नहीं होते ना। तो इनके मैंने सारे कान के जो किनारे किनारे के बाल हैं वो सारे काट दिए हैं, आप देख सकते हैं। और आप ये देखिए कितने अच्छे अच्छे से इनके सेक्शन निखर निखर के आ रहे हैं, सारे स्टेप निखर निखर के आ रहे हैं। हर कोई अपने पसंद का बाल कटाता है, कोई सी किसी को बहुत छोटे बाल पसंद है, लेकिन इनको लॉन्ग ही हेयर रखने हैं, इनको बहुत छोटा बाल नहीं कराना है। इनको केवल अपने बालों में एक अच्छा सा शेप आ जाए उतना ही चाहिए, बहुत गहरी कटिंग नहीं करानी है। तो उसी हिसाब से मैं ये बाल इनके काटते चले जाऊंगी और काटते काटते कब शेप आ जाएगा आप देखिएगा, बहुत ही प्यारा शेप आया है कटिंग का। तो यस, आप ऐसे काटते चले जाइए और टेक्निक वही रहेगी पूरे टाइम, उंगली में बालों को फंसाना है और जितने बाल आगे के ज़्यादा बड़े दिखेंगे कर लेने हैं, आपको कट कर देने हैं। और लास्ट में आपको क्या करना है, सारे बाल आगे की तरफ खींच लेने हैं, सारे के बाल डाउन एरिया में कर देने हैं। और उसके बाद जितने भी एक्स्ट्रा होंगे, क्योंकि मत्थे के नीचे नहीं आने चाहिए, मत्थे के ऊपर ही रहने चाहिए बाल, तो वो मत्थे के ऊपर ऊपर एब्रो के ऊपर ऊपर मैं सारे बाल कट कर दूँगी। और इधर मैंने ये साइड ही कलमें बराबर करी हैं और थोड़ा सा उसमें शेप कर दिया है ताकि नीट एंड क्लीन लगे वहाँ का एरिया। और इसको जब आप कलम बनाएंगे ना, मतलब जो जेंट्स कलम बनती है उसको बहुत ध्यान से बनाएंगे, क्योंकि ऊंची नीची नहीं होनी चाहिए और एक बराबर दिखनी चाहिए आपको। ये देखिए, अब जितने भी एक्स्ट्रा मैं देखती जा रही हूँ, मैं कटिंग करती जा रही हूँ, कटिंग करती जा रही हूँ, क्योंकि एक बार में उतना आइडिया नहीं लग पा रहा क्योंकि लंबे बाल हैं और बहुत शॉर्ट भी नहीं करने हैं। तो फ्रेंड्स, अब ये पूरी ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी कटिंग। और जो गर्दन के ऊपर जो एक्स्ट्रा बाल होते हैं, जो बाद में दिखते हैं बाल कट जाने के बाद जो छोटे छोटे हेयर हो जाते हैं, उनको मैंने रेज़र से शार्प कर दिया है। अब रेज़र चलाने के बाद जो भी मेरे पास एक्स्ट्रा इनके हेयर होंगे वो भी मैं कट कर दूंगी। तो आई होप फ्रेंड्स आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो, बोरिंग बिल्कुल भी ना रहा हो, क्योंकि मैंने इसमें सिर्फ सिखाया है आपको। और आप अपने घर में भी किसी जेंट्स के बाल काटना चाहते हैं ना, तो आप आसानी से काट लेंगे। और आप हेयर लुक बिफोर आफ्टर दोनों ही देख रहे होंगे। अभी आपको फिर से पूरा लुक मैं दिखा दूँगी, पूरा लुक कैसा आया है आप वो भी देख लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। आपका सब्सक्राइब करना मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है और लाइक करना भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो मैं ऐसे ही छोटे छोटे प्यारे प्यारे वीडियो आपके लिए लेकर आती रहूँगी। अब आप इनका शेप देखिए, पहले भी आपने देखा था जब मैंने कटिंग शुरू करा था, और पीछे से भी सारा शेप देखिए कितने ये सारे स्टेप आ आके आए हैं। ये स्ट्रेट बाल कटिंग बिल्कुल नहीं है, थोड़ी सी मल्टी कटिंग मैंने करी है इसके ऊपर।